ये मेरी बेटी है, मर गई।
मैं तो आपको ले जाऊंगी।
एक पिता का प्यार शब्दों से परे है। भले ही हम इस बारे में अधिक बात करते हैं कि हमारी माताओं के बिना हमारा जीवन कुछ भी नहीं है, लेकिन हमारे पिता प्रदाता और संरक्षक होने से कहीं अधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इन शब्दों को सार्थक करती है कुछ ही समय पहले आई फिल्म kaamchaluhai। एक पिता का प्यार कितनी दूर तक जा सकता है, ये इसकी एक महाकाव्य गाथा है। सच्ची कहानी पर आधारित इस फिल्म का लक्ष्य एक ताज़ा लेकिन प्रासंगिक कहानी को बताना है। rajpal yadav की ये फिल्म देखकर आपकी रूह कांप जाएगी, क्योंकि ये फिल्म एक सच्ची घटना पर आधारित है और इस फिल्म का विलन आज तक सरेआम सड़कों पर घूम रहा है और न जाने उसने कितनी ही जान ले ली है। समाज को सार्थक संदेश देती rajpal yadav की इस फिल्म में केवल मनोरंजन ही नहीं बल्कि समाज के मुंह पर एक तमाचा और सीख भी है, जो हमारे लिए जानना बेहद जरूरी है। सच्ची घटना से प्रेरित यह कहानी महाराष्ट्र के एक ऐसे आदमी की है जो अपनी बीवी और एक बच्ची के साथ कुशल जिंदगी गुजार रहा है। उसकी बेटी बहुत होनहार है और पढ़ाई के साथ ही जिला स्तर की क्रिकेट टीम का भी हिस्सा है। क्रिकेट की रंगीन दुनिया में अपनी बेटी के उज्जवल भविष्य का सपने देखने वाला पिता जो कहता है कि 7 नंबर की जर्सी सिर्फ लड़का ही क्यों पहने, उस पिता के सामने दुख का पहाड़ तब टूट पड़ता है जब वह अपनी बेटी को स्कूटर पर बैठा कर जा रहा था और उसका स्कूटर सड़क पर हुए गड्ढे में गिर जाता है और उसकी बसी बसाई दुनिया उजड़ जाती है। उसकी बेटी हमेशा के लिए गड्ढे में गिरकर सो जाती है। एक पिता के सामने अपनी बेटी की हुई इस हालत से पिता पागल सा हो जाता है और सिस्टम को बदलने की सोचता है, लेकिन सिस्टम को बदलते बदलते एक दिन वो खुद बदल जाता है और सड़क पर बने गड्ढों को खुद भरने लगता है और ऐसा वो आज तक कर रहा है। सड़क की खराब स्थिति और गड्ढे एक गंभीर राष्ट्रीय मुद्दा बने हुए हैं, जैसे कि देश भर की कई रिपोर्ट से पता चलता है। सिर्फ छोटी मोटी घटनाएं नहीं बल्कि इसके कारण कई लोगों को बड़े विनाशकारी परिणाम झेलने पड़े हैं। और इस बार rajpal yadav खराब रखरखाव वाली सड़कों के कारण परिवार पर पड़ने वाले क्रूर प्रभाव को चित्रित करते हुए इस मुद्दे पर ध्यान दिलाते हुए नजर आए। अगर आपने भी ये फिल्म देखी है तो कमेंट बॉक्स में अपने विचार जरूर साझा करें। नमस्कार।